कैसे हो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल के ऊपर। अभी तक देखो दोस्तों, आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और बेल बटन को यूज़ कर लो ताकि आने वाले कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो जाए और पैसे कमाने का कोई भी मौका आप गंवा ना दो। अगर आपके पास टाइम नहीं है और आपको रेडीमेड कॉल्स चाहिए तो आप मेरी चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो। ये ज्वाइन बटन के ऊपर क्लिक करते ही आपको सब इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अगर आप लोग डायरेक्ट इक्विटी में इन्वेस्ट और ट्रेडिंग कर रहे हो तो आपके पोर्टफोलियो का 50 परसेंट अलोकेशन म्यूचुअल फंड के अंदर होना चाहिए, क्योंकि अगर आप म्यूचुअल फंड में पोर्टफोलियो बनाओगे तो आपको पूरे मार्केट का एक्सपोजर मिलेगा। बल्कि आपने खुद पोर्टफोलियो बनाया होगा तो आपके पोर्टफोलियो में 10, 15, 20 स्टॉक्स से ज़्यादा स्टॉक्स नहीं होंगे। और आपकी प्रोफाइल को देखते हुए आपको कौन सा फंड सही रहेगा वो आपको जानना है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, मैं फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सजेस्ट करूँगा। अभी तक आप लोग हमारे साथ WhatsApp Group और Telegram में नहीं जुड़े हुए हो तो डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह का लिंक अवेलेबल है, आप जुड़ सकते हो। और ये वीडियो स्किप किए बिना देखिएगा और लास्ट का पोर्शन ठीक से देखिएगा, उसमें आपके लिए एक सरप्राइज़ रखा गया है। सो AFFLE का चार्ट यहाँ पर जिस तरह से मुझे दिखाई दे रहा है, वीकली चार्ट में देख रहा हूँ, तो यहाँ पर गाइस बहुत ही बेकार स्ट्रक्चर यहाँ पर देखने को मिल रहा है। मंथली के ऊपर भी कोई ऐसा ठीक ठाक स्ट्रक्चर बना हुआ है, बट जो नॉर्मल टेक्निकल एनालिसिस जो आप लोग करते हो, राइट, जो नॉर्मल लोग करते हैं उसके हिसाब से यहाँ पर आप देखो तो inverse head and shoulder pattern बना हुआ है, sorry head and shoulder pattern यहाँ पर बना हुआ है, not inverse, head and shoulder pattern यहाँ पर बना हुआ है। और ये नेक लाइन भी इसने ब्रेक कर दिया है। और मैं जिस तरह से एनालिसिस करता हूँ मुझे भी इतना कॉन्फिडेंस नहीं है ये स्टॉक के ऊपर। हाँ, हायर लेवल से डिस्काउंट काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट अवेलेबल है, देख लेते हैं अभी हाल ही के दिनों में हायर लेवल से हमें कितना डिस्काउंट मिल रहा है ये स्टॉक के अंदर। ऑलमोस्ट 31% का डिस्काउंट यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। बट जैसे कि मैंने हायर टाइम फ्रेम देख के आपको बताया, कंफर्मेशन नहीं है, स्ट्रेंथ नहीं है। सो, इस स्टॉक के अंदर स्ट्रेंथ कब आएगी? 1140। सो, जब तक 1140 के ऊपर का क्लोजिंग हमें देखने को नहीं मिलता है तब तक मैं पर्सनली अगर मुझे ये स्टॉक्स बाय करना होगा तो मैं ये स्टॉक्स बाय नहीं करूँगा, ठीक है। सो, मेरे हिसाब से थोड़ा अभी मार्केट में जिस तरह से माहौल चल रहा है थोड़ा महंगा लिया जा सकता है, बट लेकिन कंफर्मेशन के ऊपर ही काम किया जा सकता है, राइट। और इस मई का क्लोजिंग बहुत ही इम्पोर्टेंट रहने वाला था और आज का क्लोजिंग हुआ है one thousand and thirty four rupees. So next आने वाले दिनों में अगर वन थाउजेंड रुपीज़ के नीचे अगर ये स्टॉक्स लुढ़कना स्टार्ट करता है, वन थाउजेंड रुपीज़ के नीचे अगर ये स्टॉक्स लुढ़कना स्टार्ट करता है तो फिर लोअर लेवल के डोर काफ़ी ओपन होते हुए दिखाई दे रहे हैं और वीकली चार्ट्स के ऊपर क्लियरली स्ट्रक्चर बने हुए हैं कि थोड़ा भी हायर लेवल हमें देखने को मिलेगा तो एक सेलिंग ज़रूर से आ सकता है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव काम करना है। सो 1140 is your confirmation level. अगर इसके ऊपर निकलना स्टार्ट करता है तो थोड़े टारगेट के लिए किसी को भी बाय करना हो तो आप ज़रूर से कर सकते हो, ठीक है।
मैं जो भी एनालिसिस कर रहा हूँ उसका डेमो लेक्चर का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला गया है, वो वीडियो देखिए, नॉलेज एक्वायर कीजिए, फिर काम कीजिए। कोई भी एक मेंटर चूज़ कीजिए, सीखिए और सीखने के बाद काम कीजिए।